जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आपकी एक और भर्ती निकली है CISF की कांस्टेबल के पद पर, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। तो आपकी इसके पद पर निकली है, कांस्टेबल के पद पर आपकी भर्ती निकली है, जिसकी आपकी डेट होगी स्टार्ट, जो आपकी स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट होने वाली है। तो जिस भाई ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं करा तो जाकर फिल कर लेना। आपके ये फॉर्म स्टार्ट हो गए थे 29 जनवरी 2022 से, और जो आपके लास्ट डेट दी हुई है इसमें 4 मार्च 2022 आपकी इसमें लास्ट डेट दी हुई है। और आपकी जो बंद हो जाएंगे फॉर्म ये 4 मार्च 2022 को शाम 5 बजे आपके फॉर्म फिल होने बंद हो जाएंगे। तो इसमें सिर्फ आप ओनली मेल सिटीज़न जो है इंडियन का वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है। जो आपकी इसमें सैलरी दी हुई है वो आपकी यहाँ पर देख सकते हो, आपकी सैलरी भी अच्छी खासी दी हुई है। और आपको इसमें जो होगा आपका ऑनलाइन ही फिल होगा ये फॉर्म, ऑफलाइन नहीं है, आपका ऑनलाइन ही प्रोसेस है, इसमें ऑनलाइन आपका फॉर्म फिल होगा। पहले इसमें आपका पीईटी होगा, पीईटी मतलब आपका पहले इसमें फिजिकल होगा, फिर आपका मेजरमेंट होगा, हाइट चेस्ट आपकी मेजरमेंट होगी, फिर आपका रिटन एग्जाम होगा, ओएमआर सीट पर होगा या आपका सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको मेडिकल का टाइम दिया जाएगा और बताया जाएगा आपका मेडिकल कहाँ होगा, फिर आपका मेडिकल होगा और फिर आपका शेड्यूल कंडक्ट किया जाएगा। उसके बाद आपको दोस्तों इसमें बताया हुआ कि आपका एग्ज़ाम जो होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में होगा, जिसमें भी आप अच्छे निर्भर करते हो तो आपको उसमें एग्ज़ाम देना चाहिए। तो उसके बाद मैं आपको दोस्तों पीडीएफ बहुत बढ़िया, तो मैं आपको सिर्फ इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा आपके, जैसे कि डॉक्यूमेंट्स हो गए, आपके हाइट चेस्ट कितना होना चाहिए आपका, और आपकी एज क्या, उस एज के बारे में बताऊंगा, और आपकी वैकेंसी के बारे में बताऊंगा। दोस्तों आपकी मिनिमम चीज़ जो है इंपॉर्टेंट है वो चीज़ आपको बताऊंगा ओनली। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपकी इसमें सैलरी जो दी है 21,700 इसमें कम से कम सैलरी, और मैक्सिमम इसकी सैलरी है 69,100। तो आप इंडियन सिटीज़न होने चाहिए और आपकी वैकेंसी की डिटेल यहाँ दी हुई है। और नोटिफिकेशन देखने के लिए आप हमारे Telegram Group से जुड़ सकते हो, वहाँ आपको ये नोटिफिकेशन हिंदी में मिल जाएगा और आपको इंग्लिश में भी देखने को मिलेगा। तो जाइए भाई ज्वाइन कर लो Telegram Group को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो के। और आपको जो इसमें आपकी एज होने की, तो दोस्तों वो आपकी एज 18 से लेकर 23 साल तक आपकी एज होगी। इसमें एज क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो आप इसमें ट्वेल्थ पास होने चाहिए, और वो भी साइंस स्ट्रीम से। साइंस स्ट्रीम से आपने ट्वेल्थ पास की होनी चाहिए, उसके बाद ही आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। आपकी एज जो होनी चाहिए वहाँ 18 से लेकर 23 साल तक आपकी एज होनी चाहिए, और वो आपकी जो एज काउंट होगी वो आपकी 4 मार्च 2022 से आपकी एज काउंट होगी। इसमें आपकी जो आपकी मिनिमम एज जो है दोस्तों, आप मतलब कि इससे बाद के जो है वो फिल कर सकते हैं, इससे पहले के फॉर्म फिल नहीं कर सकते, यानी कि पाँच तीन उन्नीस सौ निन्यानवे, पाँच मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से जो बच्चे पहले हैं तो वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते। 5 मार्च 1999 के बाद जो बच्चे बॉर्न हुए हैं वे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, और पाँच सॉरी चार मार्च 2004 तक के बच्चे इसमें फिल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा एज के बच्चे फिल नहीं कर सकते, तो वे एज उनकी कम हो जाएगी इस प्रकार से। तो इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिला हुआ है, एससी और एसटी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, एक्स सर्विसमैन के लिए भी 3 साल इसमें आपका एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है।
हाइट की बात करूँ तो भाई इसमें एक सत्तर आपकी हाइट होनी चाहिए। और अभी बता दूंगा मैं आपको छूट किस किस स्टेट को और किस किस प्रजाति को यहाँ पर छूट मिलेगी, तो किस किस कास्ट को यहाँ पर छूट मिलेगी। चेस्ट आपकी एक सत, एक सॉरी चेस्ट आपकी यहाँ अस्सी से पचासी सेंटीमीटर होनी चाहिए, पाँच सेंटीमीटर आपका फुलाव होना चाहिए। आपकी हाइट में जो इसमें छूट मिलेगी वो आपकी एक पैंसठ आपकी छूट मिलेगी। आपको सिर्फ कैंडिडेट जो हिल एरिया से बिलोंग करते हैं, आप जो गढ़वाल, कुमाऊँ, हिमाचल प्रदेश इस एरिया से आता है तो आपको चेस्ट अठहत्तर और तिरासी सेंटीमीटर की मिलेगी और पाँच सेंटीमीटर आपका फुलाव होना चाहिए। उसके बाद आपको जो नागाज, मिजोरम, तो आप इनमें से आते हो तो आपको एक सौ बासठ पॉइंट साठ सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए, बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए। वेट आपका आपकी हाइट के हिसाब से मेजरमेंट किया जाएगा। टैटू की बात करें तो भाई टैटू आपके कोहनी से नीचे का होना चाहिए, एक बटे चार से ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए आपका। तो मेन मेन चीज़ की बात करते हैं दोस्तों, आपका एक्स सर्विस मैन की इसमें दस परसेंट आपको कोटा दिया गया है एक्स सर्विस मैन वालों के लिए। तो उसके बाद मैं आपको दोस्तों मेन मेन चीज़ बताता हूँ इस जो पीडीएफ में, क्योंकि पीडीएफ बहुत बड़ी है। अगर मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊँगा तो पीडीएफ बहुत बड़ी पीडीएफ और वीडियो भी बहुत लंबी बन जाएगी, जिससे कि आप सही से समझ भी नहीं पाओगे। और फीस की बात करूँ तो भाई इसमें फ़ीस आपकी सौ रुपये लेंगी सिर्फ जनरल वालों के लिए और ओबीसी वालों के लिए। एसटी और एससी वालों के लिए कोई फ़ीस नहीं है, फ़ीस उनकी माफ़ है। और एक्स सर्विस मैन वालों की भी कोई फ़ीस नहीं है। तो आप इस फॉर्म को जाकर फिल कर सकते हो। आपकी इनकी वेबसाइट दी हुई है W W dot C I S F R E C T T dot in पर जाकर आपको ये फिल फॉर्म करना है, या आप किसी भी साइबर कैफ़े वाले पर ये फॉर्म फिल करवा सकते हो। तो इसमें आपको बताया दोस्तों मैंने आपको, पहले आपका पीईटी टेस्ट होगा, फिर आपका पीएसटी आपको चेक किया जाएगा, आपकी हाइट चेस्ट आपका चेक चेक होगा। तो इसमें पीईटी आपका बता दूँ, वो आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट आपका जो इसमें पाँच किलोमीटर आपकी रनिंग होगी वो आप चौबीस मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। तो उसके बाद आपकी हाइट चेस्ट होगी और हाइट होगी, आपका वेट होगा। उसके बाद हाइट के बारे में आपको दोस्तों मैंने बता ही दिया, और आपकी जिस भी आप एरिया से आते हैं उसके आपको रिलैक्सेशन मिला हुआ है हाइट में भी, और आपको एज में भी रिलैक्सेशन मिला हुआ है। रिटन एग्जाम के बारे में दोस्तों मैंने आपको बता दिया, ओ एम आर सीट पर होगा, सी बी टी के होगा, या तो दो इनमें से कोई एक होगा। और आपको या तो रीजनिंग इसमें पता होगा कि आपके रीजनिंग के पहले बता दोस्तों आपका एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, तो इसी प्रकार से आपके यहाँ पर रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन हो गए जो पच्चीस मार्क्स के हो गए। फिर जी के आता है पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, और आपका मैथ के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, हिंदी और इंग्लिश के दोनों मिक्स होंगे दोस्तों, इसमें पच्चीस क्वेश्चन है वो होगी पच्चीस मार्क्स के। और आपको टाइम दिया जाएगा यहाँ पर एक सौ बीस मिनट आपको यहाँ पर टाइमिंग दी जाएगी। उसके बाद बात करता हूँ दोस्तों आपको मैं जो मेन मेन चीज़ें ओनली वो चीज़ आपको मैं बताता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर आपको जो आपकी मार्कशीट है आपको वो लेकर जानी है, आपको लेकर जानी है, सॉरी फिल करना है, आपको लगानी है उसमें मार्कशीट। तो आपको पहले सभी डॉक्यूमेंट्स मैं दिखा देता हूँ एक बार।
तो दोस्तों जब आप इसमें फिल करोगे, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करोगे आप इसमें, सबसे पहले आपको यहाँ पर नंबर चाहिए, आपका mobile number, email ID, Aadhaar card या आपका पैन कार्ड भी जो, voter ID, PAN card, passport हो, इनमें से कुछ भी चल सकता है आपका। आधार कार्ड ही आप ज़्यादातर लगाते हो तो आधार कार्ड सही है आपका। फिर आपकी टेंथ ट्वेल्थ जो भी हो आपकी ट्वेल्थ की आपके जो रोल नंबर है आपके जिस ईयर में आपने पास किया था वो। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप कैफ़े वाले पर जाओगे तो वो आपको फॉर्म को खुद खुद ही फिल कर देगा। तो जिस भी भाई पर फॉर्म फिल ना हो तो वो मैसेज करना, हम आपके लिए एक और वीडियो बनाएंगे कि आप इसका फॉर्म कैसे फिल कर सकते हो। और दोस्तों आपको उससे पहले बता दूँ कि जो भाई इसमें रिटन एग्जाम में बैठेगा उसे कम से कम आपके एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको लाइव प्रूफ ही, उसे कम से कम कितने मार्क्स आपको लाने हैं परसेंटेज के हिसाब से, उसके बाद ही आपका मेरिट में नंबर आएगा, मेरिट बन सकती है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए तैंतीस परसेंट मार्क्स आपको जरूर लाने हैं अगर आपकी मेरिट बनेगी। मेरिट कितनी हाई जाएगी उसके बाद डिपेंड करेगा, अगर तैंतीस परसेंट से कम आपके मार्क्स आएंगे तो आप मेरिट में बनने लायक नहीं होगे। उसी प्रकार से आप एक्स सर्विसमैन, ई डब्ल्यू एम और जनरल में जाते हैं उन्हें पैंतीस परसेंट कम से कम मार्क्स आपको लाने हैं, इसके बाद ही आप मेरिट में भाग ले पाओगे। उसके बाद ही पता लगेगा मेरिट कितनी हाई जाती है कितनी नहीं, क्योंकि इससे कम अगर परसेंटेज में आपके नंबर आए ओवरऑल तो आपको मेरिट से पहली बाहर निकाल देंगे, आपके मेरिट में तो नाम आने का ही नहीं है। और मेरिट में नाम आने के बाद पर डिपेंड करता है कि मेरिट कितनी हाई गई और आपके कितने नंबर आए हैं। तो दोस्तों अगर कुछ जानकारी अधूरी लगती है आपको तो कमेंट करके बताना, हम आपको कमेंट में पूरी जानकारी देंगे उस बारे में। अगर कुछ डाउट रहता है तो कमेंट करके जरूर पूछना, हम आपका रिप्लाई जरूर देंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और जो भाई चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं हम फिर किसी और नेक्स्ट अपडेट के साथ।